Hello friends, welcome to Root. दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में हम Indian Geography का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, भारत का जो एग्रीकल्चर है या फिर भारत की जो कृषि है, इस टॉपिक के महत्वपूर्ण MCQ's क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आते हैं और रिपीट होते हैं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को और सीधे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है या फिर मिक्स्ड जो फार्मिंग होती है इसकी विशेषता क्या है, इसको क्या बोलते हैं। तो पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं। नकदी और खाद्य दोनों शस्यों के साथ खेती, दो या दो से अधिक शस्यों की एक साथ खेती, पशुपालन और कृषि एक साथ करना, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर नन ऑफ this. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, मिश्रित कृषि या फिर मिक्स्ड फार्मिंग किसको बोलते हैं? जब पशुपालन के साथ कृषि की जाती है या फिर कृषि के साथ पशुपालन भी किया जाता है, उसको हम बोलते हैं मिश्रित कृषि। ठीक है, इसके अलावा भारत में जो मैक्सिमम कृषि की जाती है वो मिश्रित कृषि ही की जाती है, क्योंकि यहाँ के जो किसान हैं वो कृषि तो करते ही हैं, साथ ही साथ पशुपालन भी करते हैं, पशुपालन भी करते हैं। तो आपको याद रखना है, यहाँ से एग्जाम में काफी बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, हरित क्रांति से गहरा संबंधित संबंध है। तो हरित क्रांति से कौन सा कौन संबंधित है? Doctor Swaminathan, doctor Kurien, C Subramaniam या फिर डॉक्टर अब्दुल कलाम। तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो है बच्चों, ये भारत में हरित क्रांति के जनक जनक कहे जाते हैं, जो या फिर भारत में 1966 1966-67 में ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था, हरित क्रांति आई थी, उसके जनक कहे जाते हैं। ठीक है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। इसके अलावा प्रोफेसर नॉर्मन वॉरलॉग, ये विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जन, जनक कहे जाते हैं, तो ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, हरित क्रांति कब आई थी बच्चों? 1966 67 में आई थी। हरित क्रांति का मतलब क्या है कि देश में खाद्यान्न के उत्पादन को बढ़ाने के लिए हरित क्रांति लाई गई थी। इसके अंतर्गत उन्नत किस्म के बीजों को विदेशों से मंगाया गया था, उन्नत तकनीकी का प्रयोग किया गया था, सिंचाई व्यवस्था को बढ़ाया गया था, ताकि भारत में कृषि का प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके। तो आपको ये याद रखना है हरित क्रांति के जनक कौन है, कब आई थी। इसके अलावा हरित क्रांति से तो जो सर्वाधिक लाभ पहुंचा था तो गेहूं और चावल, गेहूं और चावल की फसलों को बच्चों सर्वाधिक लाभ पहुंचा था, और इन दोनों में भी यदि आप देखेंगे तो गेहूं को सर्वाधिक लाभ पहुंचा था हरित क्रांति के फलस्वरूप। इसके अलावा सबसे कम जो <clears throat> फायदा पहुंचा था वो दलहन और तिलहन फसलों को पहुंचा था। तो आपको ये बात भी याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सोयाबीन का अग्रणी उत्पादक कौन सा राज्य है? सोयाबीन के प्रोडक्शन या फिर उत्पादन में पहले नंबर पर कौन सा राज्य आता है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पंजाब और केरल। तो यदि हम सोयाबीन की बात करें तो अकेले 60 से लेकर के 65 और 70 प्रतिशत जो प्रोडक्शन होता है लगभग वो मध्य प्रदेश में होता है या फिर एमपी में होता है। कितना? लगभग 60 से 65 परसेंट पूरे देश का उत्पादन अकेला कौन करता है? मध्य प्रदेश करता है। तो ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए इसके अलावा जो मध्य प्रदेश है बच्चों, दलहन में और तिलहन में, तिलहन में प्रथम नंबर पर आता है, इनके उत्पादन में प्रथम नंबर पर आता है, ये बात आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पीत क्रांति या फिर पीली क्रांति किससे संबंधित है? येलो रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन इसको हम बोलते हैं। तो ऑप्शन है अनाज, तिलहन, दुग्ध या फिर मत्स्य। ठीक है, तो जो पीली क्रांति है बच्चों ये तिलहन से संबंधित है, ऑयल सीड्स से संबंधित है, आपको याद रखना है। कई बार ये क्रांतियां पूछी जाती हैं, आपको याद रखना है, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। इसके अलावा अनाज के उत्पादन से अभी हमने देखा था हरित क्रांति संबंधित है, है ना, या फिर ग्रीन रिवॉल्यूशन संबंधित है। दुग्ध उत्पादन से यदि आप आ, <clears throat> देखेंगे तो इसको हम बोलते हैं श्वेत क्रांति, है ना, जो कि 1970 में आई थी, वर्गीस कुरियन इनके जनक कहे जाते हैं। और मत्स्य उत्पादन जो होती है इसको हम बोलते हैं नीली क्रांति। कौन सी क्रांति? नीली क्रांति। तो ये बात भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, भारत के राज्यों में कौन सा राज्य चावल का सर्वाधिक उत्पादन करता है, है ना? राइस का सर्वाधिक प्रोडक्शन कौन सा स्टेट करता है? ऑप्शन देख लेते हैं, पश्चिम बंगाल या फिर वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा या फिर पंजाब। तो यदि हम राइस की बात करें, धान की बात करें, चावल की बात करें, तो पूरे देश में जो वेस्ट बंगाल है ये प्रथम नंबर पर आता है। किस किस में है? एक तो चावल की, चावल में ये आता है पहले नंबर पर, इसके अलावा जूट में भी ये प्रथम नंबर पर आता है पूरे देश में। उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो बच्चों गेहूं में ये प्रथम नंबर पर आता है, है ना, गन्ने में प्रथम नंबर पर आता है, आलू में ये प्रथम नंबर पर आता है। हरियाणा और पंजाब की यदि बात करेंगे तो बच्चों ये पर हेक्टेयर के हिसाब से गेहूं हो गया, चावल हो गया, इनके प्रोडक्शन में अव्वल आते हैं। तो ये बात भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, नॉर्मन अर्नेस्ट अर्नेस्ट वॉरलॉक जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, ये किस देश से संबंधित हैं या फिर इनका संबंध किस देश से है? ऑप्शन है यूएसए, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया या फिर न्यूजीलैंड। तो इसका आंसर हो जाएगा यूएसए या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका से नॉर्मन वॉरलॉक संबंधित है। इन्हें विश्व स्तर पर हरित क्रांति का जनक कहा जाता है ना। विश्व स्तर पर हरित हरित क्रांति के जनक को कौन कहे जाते हैं? नॉर्मन वॉरलॉक, इनको आपको याद रखना है। और इसके अलावा अभी हमने डिस्कस किया कि एम एस स्वामीनाथन भारत में हरित क्रांति के जनक कहे जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? तो देखिए सबसे पहले है गेहूं, ठीक है, गेहूं सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। जूट की बात करें तो पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक उत्पादन होता है, बिल्कुल सही बात है। कपास की बात करें तो महाराष्ट्र, ये भी सही है। इसके अलावा सोयाबीन आंध्र प्रदेश, तो ये वाला गलत हो जाएगा बच्चों। जो सोयाबीन है इसका सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो मध्य प्रदेश या फिर एमपी में सर्वाधिक प्रोडक्शन सोयाबीन का देखने को मिलता है। इसके साथ दलहन तिलहन में भी जो मध्य प्रदेश राज्य है ये प्रथम स्थान पर आता है। आंध्र प्रदेश की यदि हम बात करेंगे तो तंबाकू के उत्पादन में ये प्रथम नंबर पर आता है। ठीक है, चलिए।
अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं। यदि आप SSC की तैयारी कर रहे हैं या फिर SSC SSC से रिलेटेड किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा SSC का टारगेट बैच ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर सारी एक्सपर्ट फैकल्टी आपको गाइड करेगी और टीच करेगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी हमारी application जिसका नाम है Root, तो वहां से आप बाकी डिटेल को देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा बच्चों यदि आप D S S S C code use करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा पाँच सौ रुपए का, तो आप ये कोड यूज करना ना भूलें, काफी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यदि आप मुझसे Geography पढ़ना चाहते हैं बच्चों तो Root application पर आप मुझसे Geography पढ़, पढ़ सकते हैं, वहां पर मेरा बैच लाइव है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा अन्य फैकल्टी भी वहां पर अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ा रही है, जैसे <clears throat> maths का बैच है वहां पर, पॉलिटी का बैच है, साइंस का बैच है, हिस्ट्री का बैच है, तो आप इंडिविजुअल एक एक सब्जेक्ट भी वहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन कृषि क्रांति के संदर्भ में सही सुमेलित नहीं है, है ना। कृषि क्रांति की बात हो रही है तो जो व्हाइट क्रांति है फिर सफेद क्रांति दूध से संबंधित है, ठीक है। श्वेत क्रांति इसको हम बोलते हैं, श्वेत क्रांति भी बोलते हैं, है ना, दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। 1970 में वर्गीस कुरियन कहे जाते हैं इनके जनक। हरी क्रांति, हरित क्रांति अनाज से संबंधित है, खाद्यान्न से संबंधित है, बिल्कुल सही बात है। सुनहरी क्रांति उद्योग सॉरी उद्यान से संबंधित है, उद्यानिकी से संबंधित है, ये ये बात भी सही है। और नीली क्रांति मुर्गी पालन, तो ये आंसर हो जाएगा बच्चों, ये गलत हो जाएगा डी। जो नीली क्रांति है, है ना, जो <clears throat> नीली क्रांति है ये मत्स्य से या फिर मछली पालन से संबंधित है, आपको याद रखनी है नीली क्रांति, ठीक है, मुर्गी पालन से संबंधित नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के में चावल के कटोरे क्षेत्र का नाम बताइए, मतलब चावल का कटोरा किस क्षेत्र को कहा जाता है भारत में। ऑप्शन देख लेते हैं, केरल, तमिलनाडु, कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र, पूर्वोत्तर क्षेत्र या फिर सिंधु गंगा क्षेत्र। तो बच्चों भारत में जो चावल का कटोरा कहा जाता है वो कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र को कहा जाता है। ये डेल्टा अपना कहाँ बनाती हैं? आंध्र प्रदेश राज्य में ये दो, दो नदियां अपना डेल्टा बनाती हैं और बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। कई बार मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में भी इसके बारे में आपको बताया है, तो आपको याद रखना है कृष्णा गोदावरी डेल्टा को चावल के कटोरे की संज्ञा दी जाती है। इसके अलावा राज्य का भी पूछ ले तो छत्तीसगढ़ को चावल का कटोरा कहा जाता है, राज्य पूछ ले तो छत्तीसगढ़, और यदि पर्टिकुलर क्षेत्र बोले तो कृष्णा गोदावरी डेल्टा, ठीक है, इसको चावल का कटोरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वॉरलॉग पुरस्कार निम्न में से किस एक वैज्ञानिक के क्षेत्र में दिया जाता है, मतलब किस क्षेत्र में दिया जाता है वॉरलॉग पुरस्कार? औषधि, अंतरिक्ष अनुसंधान, परमाणु भौतिकी या फिर कृषि विज्ञान। तो इसका आंसर बच्चों हो जाएगा कृषि विज्ञान या फिर कृषि से संबंधित है वॉरलॉक पुरस्कार। अभी हमने डिस्कस किया था नॉर्मल वॉरलॉग, जो कि विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जनक जनक कहे जाते हैं, जिनका संबंध कहाँ से है? यूएसए या फिर अमेरिका से है, संयुक्त राज्य अमेरिका से। तो कृषि की फील्ड में ये दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, एग मार्क। एग मार्क क्या है या फिर किससे संबंधित है? ऑप्शन देख लेते हैं। अंडा उत्पादन हेतु सहकारी समिति, बिल्कुल गलत है। कृषकों की एक सहकारी समिति, बिल्कुल गलत है। अंडों की एक विनियमित मंडी, ये भी गलत है। गुणवत्ता गारंटी की मोहर, ये सही हो जाएगा, ठीक है। एगमार्क क्या है बच्चों? गुणवत्ता की गारंटी की मोहर है, है ना। एगमार्क किसी भी चीज को दिया जाता है, मतलब उसकी गुण, जो गुणवत्ता है, उसकी जो क्वालिटी है, उस पर एक प्रकार से मोहर लगवा लग जाती है, ठीक है। तो याद रखना है, एगमार्क का एग से कोई संबंधित नहीं है, है ना। ये गुणवत्ता की गारंटी देता है, भारत सरकार के द्वारा ये जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किन <clears throat> महीनों में रबी की फसल की बुआई की जाती है? रबी क्रॉप्स का की जो बुआई की जाती है कब की जाती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, स्कूल से आप पढ़ते आ रहे होंगे। मार्च अप्रैल, जून जुलाई, अक्टूबर नवंबर या फिर जनवरी फरवरी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? सी, अक्टूबर नवंबर में जो रबी की फसलें होती हैं इनकी बुआई की जाती है। कब? अक्टूबर नवंबर में। और काटी कब जाती हैं? तो आपको याद रखना है अप्रैल जून, अप्रैल जून के टाइम पर इनको काट लिया जाता है। तो रबी की फसलों को आपको याद रखना है। आगे और भी क्वेश्चन आएंगे, उनमें हम रबी और खरीफ की फसलों को भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा भारत का सर्वाधिक कॉफी उत्पादक राज्य है, है ना। कॉफी का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पहले ऑप्शन देख लीजिए, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर केरल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? कर्नाटक सर्वाधिक कॉफी का प्रोडक्शन करता है पूरे भारत में, ठीक है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट होता है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से इनमें से कौन सी खरीफ की फसल है? खरीफ क्रॉप कौन सी है इनमें से? तो देखिए कपास खरीफ की फसल है, ठीक है, धान भी खरीफ की फसल है, मूंगफली भी खरीफ की फसल है। इसके अलावा जो गेहूं है बच्चों ये रबी की फसल है या फिर रबी क्रॉप है, तो आपको याद रखना। तो एक, दो और तीन, सी आंसर इसका सही हो जाएगा, ठीक है। कौन कौन सी? कपास, धान या फिर इसको चावल भी बोल सकते हैं, मूंगफली, ये सब खरीफ की फसलें हैं। थोड़ा देख लेते हैं एक बार रबी की फसलें कौन कौन सी होती हैं। गेहूं, चना, जौ, मटर, मसूर, सरसों, अलसी, ये सब किसके अंतर्गत आती हैं? रबी की फसलें आती हैं जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं। इसके अलावा खरीफ की फसलें कौन सी होती हैं? चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, तिल, राई, तुअर, अरहर, मूंग, कपास, जूट, गन्ना, तंबाकू, सोयाबीन, ये सब खरीफ के अंतर्गत आती हैं। तो इनको भी आपको याद रखना है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि फलानी फलानी फसल किसके अंतर्गत आती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, निम्न में से कौन सा क्रम तीन बड़े गेहूं उत्पादक राज्यों की दृष्टि से सही है? तीन बड़े गेहूं उत्पादक, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, पंजाब, उत्तर प्रदेश और असम। तो ये तो गलत हो जाएगा। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तमिलनाडु, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश <clears throat> सर्वाधिक गेहूं का प्रोडक्शन करता है। इसके अलावा पंजाब और हरियाणा भी अच्छा खासा गेहूं का उत्पादन करते हैं, पर हेक्टेयर के हिसाब से भी इनका पूरे देश में अव्वल स्थान आता है, ठीक है। जबकि महाराष्ट्र, ये वाला भी ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है, तो आपको याद रखना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा कपास का अधिकतम मात्रा में उत्पादन करता है? कौन सा रीजन है भारत का? गंगा क्षेत्रीय पश्चिम बंगाल, पश्चिमी भारत, दक्षिणी भारत या फिर उत्तर भारत का मैदान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चों पश्चिमी भारत जो है या फिर वेस्टर्न इंडिया है, इस रीजन में कपास का सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है। देखिए इसको रटने की आवश्यकता नहीं है, आपको कैसे याद रखना है कि जो कपास है ना बच्चों, कपास, कपास के लिए या फिर कपास की फसल के लिए सबसे अच्छी जो मिट्टी होती है, सबसे अच्छी जो सॉइल मानी जाती है वो कौन सी मानी जाती है? काली सॉइल मानी जाती है, ब्लैक सॉइल मानी जाती है। और यदि आप इंडिया देखेंगे, यदि मैं आपको इस प्रकार से इंडिया का प्रायद्वीपीय भारत का मैप बनाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे महाराष्ट्र का पठार है, दक्कन ट्रैप है, मालवा का पठार एमपी रीजन में है, यहाँ पर गुजरात का काठियावाड़ रीजन हो गया, इसके अलावा कुछ तेलंगाना और कर्नाटक का ये रीजन हो गया। तो ये वाला जो पूरा रीजन है ना बच्चों, ये काली मिट्टी का क्षेत्र है। कैसा क्षेत्र है? काली मिट्टी का क्षेत्र है जो कि बेसाल्ट चट्टानों के द्वारा बनती है। तो इस पूरे रीजन में आप बोल सकते हैं जो पश्चिमी हमारा भारत है, यहाँ पर अच्छा खासा कपास का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस समूह की फसलें नकदी हैं या फिर इनको व्यापारिक फसल भी बोला जाता है। ऑप्शन देख लेते हैं, गेहूं, मक्का, चावल, चावल, मटर, गेहूं, कपास, गन्ना, तंबाकू। तो यही आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, कपास, गन्ना और तंबाकू ये नकदी या फिर व्यापारिक फसलों के अंतर्गत आती है। इसका मतलब क्या होता है, नकदी या व्यापारिक फसलें कौन सी होती हैं? ऐसी फसलें जो किसान सिर्फ व्यापार या फिर बेचने के उद्देश्य से इनको लगाता है, उनको हम व्यापारिक या फिर नकदी फसलें बोलते हैं। जबकि अन्य फसलों में क्या होता है, जो किसान होता है स्वयं भी यूज करने के लिए उगाता है, जबकि इन फसलों का पूरा पूरा वो क्या करता है, बेच देता है या फिर सिर्फ व्यापार की दृष्टि से इनको इनका प्रोडक्शन करता है। चलिए नकदी और व्यापारिक फसलें कुछ अन्य भी हैं, देख लेते हैं इनको। मूंगफली हो गई, तंबाकू, गन्ना, जूट, कपास, सूरजमुखी, चाय और कॉफी। ये सभी जो फसलें हैं बच्चों, ये नकदी या फिर व्यापारिक फसल के अंतर्गत आती हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, केरल राज्य विश्व भर में निम्न में से किसके संवर्धन के लिए जाना जाता है? ठीक है, ऑप्शन है गेहूं, गन्ना, गरम मसाला या फिर चावल। तो जो केरल है बच्चों, मसालों के उत्पादन के लिए काफी ज्यादा जाना जाता है विश्व भर में। गरम मसाले हो गए, नारियल हो गया, इलायची हो गई, तो ये सभी मसाले से रिलेटेड जो चीजें होती हैं उसके प्रोडक्शन में नंबर वन पर आता है केरल, आपको पता ही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का सबसे बड़ा चाय या फिर टी का प्रोडक्शन करता है? ऑप्शन है असम, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल। तो इसका आंसर हो जाएगा असम राज्य भारत में सर्वाधिक चाय का प्रोडक्शन करता है, याद रखना है, ये आंसर सही होगा। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक है? नारियल का, ठीक है, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर असम। तो केरल राज्य में सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है किसका बच्चों? नारियल का। इसके अलावा तमिलनाडु में भी इसका अच्छा खासा प्रोडक्शन होता है। दक्षिण भारत में जो तटीय राज्य हैं वहां पर अच्छा खासा प्रोडक्शन देखने को मिलता है। नंबर वन पर केरल आता है और तमिलनाडु आता है, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो तंबाकू के प्रोडक्शन की यदि आप बात करेंगे तो ऑप्शन देख लेते हैं, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या फिर मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों आंध्र प्रदेश राज्य।
सर्वाधिक प्रोडक्शन करता है तंबाकू का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादन कर्नाटक, बिल्कुल सही है। आलू का सबसे बड़ा उत्पादक मध्य प्रदेश, यही गलत हो जाएगा बच्चों, है ना। और नीचे पढ़ लेते हैं, कपास का सबसे बड़ा उत्पादक गुजरात या फिर पश्चिमी भारत। इसके अलावा गेहूं का सबसे बड़ा जो उत्पादक है ये उत्तर प्रदेश, ये भी सही बात है। तो बी आंसर हो जाएगा, ये सुमिलित नहीं है। आलू का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है बच्चों? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक आलू का प्रोडक्शन होता है, लगभग साठ प्रतिशत जो आलू है उत्तर प्रदेश में उत्पादित होता है। ठीक है, चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देश में जो प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की बच्चों स्थापना हुई थी, ये कहां पर कब हुई थी? 1960 में हुई थी, आपको याद रखना है। और क्या था उसका नाम? गोविंद गोविंद <clears throat> बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय इसका नाम था, याद रखना। 1960 में इसकी स्थापना हुई थी, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतवर्ष में चावल की खेती उन क्षेत्रों में होती है जहां वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, 20 सेंटीमीटर से अधिक, 30 सेंटीमीटर से अधिक, 60 सेंटीमीटर से अधिक या फिर 100 सेंटीमीटर से अधिक। तो भारत में बच्चों चावल की खेती उन जगहों पर होती है जहां पर अधिक वर्षा होती है। चावल ऐसी फसल है जिनको अधिक वर्षा या फिर अधिक सिंचाई की आवश्यकता होती है। तो 100 सेंटीमीटर से अधिक क्षेत्र वाले रीजन में चावल की खेती की जाती है। इसके अलावा चावल के साथ साथ जूट की खेती भी उन रीजन में होती है जहां पर अधिक वर्षा होती है। ठीक है, तो इसी कारण से पश्चिम बंगाल वाला रीजन है, यहाँ पर पानी की कोई कमी नहीं है, इस कारण से यहाँ पर चावल की कृषि वगैरह की जाती है, गन्ने की कृषि की जाती है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश का तराई रीजन देखेंगे, तराई रीजन है ना, तराई या फिर दलदली रीजन जो होता है, यहाँ पर भी इसकी कृषि की जाती है, चावल हो गया, जूट हो गया। तो ये बात आपको याद रखनी है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का, भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों केरल। केरल भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। तो बच्चों ये हमने भारत की कृषि या फिर एग्रीकल्चर से रिलेटेड 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस किया है। यहाँ से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं। इसके पहले हमारा थ्योरी सेशन भी आया था, उसमें भी काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो Root application पर मेरा बैच लाइव है, वहाँ पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद, जय हिंद।